हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप लोग। तो आज की वीडियो में मैं आपको शो करने वाला हूं kendriya vidyalaya की teachers diary। और चूँकि सब आप सबको पता होगा कि केवी की जो teachers diary रहती है वो कितना इम्पोर्टेंट रोल जो रहता है आपके क्लासरूम की जो एक्टिविटी उसको प्लान करने में, लेसन प्लान बनाने में, स्टूडेंट्स का रिकॉर्ड रखने में और आपकी हर तरह की प्लानिंग में स्टूडेंट जो teachers diary है इसका बहुत बड़ा रोल रहता है। तो आज जो है इसी को हम, ए, पूरा एक्सप्लोर करने वाले हैं। इसमें हो सकता है बहुत सारी ऐसी चीज़ें होंगी जो आपको नई सीखने को मिलेंगी और आपके interview में भी काम में आ सकती हैं और काफ़ी कुछ आपको सीखने मिलेगा। तो सबसे पहले देख सकते हैं ये फ्रंट लुक है आपका केवी की teachers diary का, और ज़्यादातर पूरा ही इस, ये बाइलिंगुअल रहता है क्योंकि स्कूल में जो राजभाषा डिपार्टमेंट होता है, आ, वो कहता है कि आपको सारी चीज़ें जो हैं ऑफिशियल जो भी बाइलिंगुअल रखनी होती हैं। तो आप देख सकते हैं ये फ्रंट लुक है और यहाँ पर अंदर जो है एक ये फ्रंट पेज दिया हुआ है अपनी इंडेक्स फिल करने के लिए, आगे जो है अपना बायोडेटा भरने के लिए है। और एक चीज़ जो मैं आपको दिखाने वाला हूँ वो है ये कि, अ, अ टीचर्स प्रेयर एक दे, दे रखी है इन्होंने, एक प्यारी सी। I want to teach my students how to live this life on earth, to face its struggle and its strife and to improve their worth. तो इसका मतलब है I want to teach my students how to live. ये टीचर्स के लिए आपका पता है interview का क्वेश्चन भी इससे बन सकता है कि आपके स्टूडेंट से क्या होप रखते हो, आपकी टीचिंग फिलॉसफी क्या है, है ना, और आप जो एजुकेशनल के एजुकेशन के ऑब्जेक्टिव क्या हैं। तो आप यही कह सकते हैं कि स्टूडेंट को आप टीच करना चाहते हैं ताकि वो रहना सीख लें, किस तरह से रहना है, किस तरह से, ए, स्ट्रगल को और जो कलह है, जो स्ट्राइफ है, उनको कैसे फेस करना है लाइफ भर की, and to improve their worth, और जो उनको इम्प्रूवमेंट है वो सब करने के लिए हमारा जो है, ए, मैं इसीलिए टीच करना चाहता हूँ। I want to teach my student. अब ये सब टीच कर रहे हैं ना कि ओनली सब्जेक्ट। तो ये प्यारी सी एक पोएम दे रखी है, आप इसको पढ़ लेना, है ना, वीडियोस को पॉज करके। इससे क्या होगा कि इससे आपको कुछ ना कुछ दो चार वर्ड्स ऐसे ज़रूर मिल जाएंगे जिनका आप interview में, अ, मेंशन कर सकते हो और, अ, आपको बहुत इसके लिए बेनिफिट भी मिल सकता है यदि आपने दो चार वर्ड्स इसके यूज़ करे। आगे बायोडेटा अपना पूरा भरना होता है। इसके बाद इसमें दे रखा है kvs का कोड ऑफ कंडक्ट। तो आप देख सकते हो कि, अ, इसमें दे रखा है कि आचार संहिता ये हिंदी में है पहले और फिर इंग्लिश में है। और इसमें जो टोटल आपके, अ, 34 पॉइंट्स दिए हुए हैं कि टीचर्स के लिए क्या कोड ऑफ कंडक्ट है, किन चीज़ों को जो है हमें उल्लंघन नहीं करना चाहिए, क्या चीज़ें ध्यान में रखनी चाहिए। तो ये सारी चीज़ें हैं कि ध्यान रखें कि किसी पॉलिटिकल में पार्टिसिपेट ना करें, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो ये भी आप पढ़ सकते हैं या फिर मैं अलग से वीडियो ले आऊँगा, क्योंकि यदि आप कोड ऑफ कंडक्ट मान लीजिए क्वेश्चन पूछ लिया, हालांकि इसमें जो बातें ज़्यादातर फिलोसफिकल हैं, लेकिन फिर भी इसमें जो चीज़ें हैं, अ, बहुत काम की हैं और दो चार पॉइंट कम से कम आपको पता होना चाहिए कि टीचर्स के कोड ऑफ कंडक्ट में क्या चीज़ें आती हैं, है ना। पी-, प्रत्येक शिक्षक का कर्तव्य होगा कि नेशनल फ्लैग है, नेशनल एंथम, इसका सम्मान करे, है ना।
ये सारी चीज़ें हैं। इसको इंग्लिश में देखेंगे तो और अच्छे समझ में आ जाएगा। ये चीज़ें हैं, shall be precept and example instil in the mind of the people ensured his care love and the motherland. ये सारी चीज़ें जो दे रखी हैं वो चीज़ें हमें इम्प्लीमेंट करनी होती हैं। ये हो गया आपका code of conduct for the teachers, chapter six में दे रखा है, आर्टिकल 59 में है जो कोड ऑफ कंडक्ट है फॉर द टीचर्स. ये आर्टिकल 59 किसके, कोड ऑफ कंडक्ट के। आगे जो दिया होता है ये टाइम टेबल होता है, आप अलग से पेस्ट कर सकते हो जो टाइम टेबल मिला और इसमें रख भी सकते हैं। ये टाइम टेबल क्यों रहता है, क्यों लिखना पड़ता है, क्योंकि आपको पता होना चाहिए, क्योंकि डेली एक जैसे पीरियड नहीं लगते हैं। आप देखेंगे टोटल एट पीरियड है और मेरे जो कितने थर्टी सेवन पीरियड हो रखे हैं, तो आपको कम से कम तीन या फिर ये चार, तीन या चार आपको सब्जेक्ट मिलते हैं। तो कुल मिला के जैसे मुझे फोर्थ ए में मैथ है और फोर्थ बी में मैथ, दो क्लासों में मैथ है और फर्स्ट ए में मैथ, मुझे तीन क्लास मिली हुई है। कभी कभी चार क्लास मिल जाती हैं। इसका मतलब हमें एक फोर्थ ए बी का एक लेसन प्लान और एक बनाना पड़ेगा फर्स्ट ए के लेसन प्लान, इसकी स्ट्रेटजी हमें तैयार करनी होती है। और ऐसा भी नहीं है कि आपको इस साल जो क्लास मिल गई नेक्स्ट ईयर दूसरी क्लास मिल सकती है, दूसरा सब्जेक्ट मिल सकता है। सो इसके लिए हमें पहले से प्रिपेयर्ड रहना पड़ता है। और, और जब भी प्राइमरी में आते हैं तो ये चीज़ पहले से रखनी पड़ती है, हमें कोई भी सब्जेक्ट दिया जा सकता है। और कुछ एक्स्ट्रा पीरियड गेम्स के, लाइब्रेरी के, ये भी मिल जाते हैं। टोटल आपके जो मैक्सिमम जो है थर्टी नाइन पीरियड्स होते हैं प्राइमरी टीचर्स के एक वीक में, पर डे एट पीरियड होते हैं। आ, इसमें समरी लिखनी, दो चार और भी ऑप्शन इसलिए क्योंकि टाइम टेबल साल में चेंज मान लीजिए हो रहा है तो आप दोबारा से लिख सकते हो। टेक्स्ट बुक आप जो पढ़ा रहे हो उसमें रेफरेंस कौन सी बुक, जैसे मैथ पढ़ा रहा हूँ मैं, मैथ मैजिक एनसीईआरटी जो है उसका रेफरेंस लेके पढ़ा रहा हूँ, तो ये चीज़ें यहाँ पर मेंशन करनी होती हैं। अभी मेरी डायरी इसलिए खाली लग रही होगी क्योंकि अभी अभी मिली है, नया सेशन अभी शुरू हुआ है फर्स्ट अप्रैल से, तो सिर्फ वो चीज़ें मेंशन है इसमें जो चीज़ें क्या है अभी शुरुआत के दौर की हैं। धीरे धीरे जैसे मंथ जो है स्पेंड होते जाएंगे और नया कुछ जो है इसमें ऐड करते जाएंगे हम लोग। आगे देख सकते हैं इसमें मैथ्स का क्या लिखा हुआ है, नेम ऑफ चैप्टर्स, मंथ है और पीरियड्स हैं। तो इसमें क्या होता है, ये स्प्लिट ऑफ सिलेबस है, इसे आप पेस्ट भी कर सकते हो। अगले पेज में मैंने पेस्ट कर रखा है। एनसीईआरटी द्वारा मैंने आपको एक आध वीडियो में भी बताया था कि स्प्लिट ऑफ सिलेबस जारी किया जाता है, उसमें पहले से फिक्स रहता है कि कौन सा चैप्टर आपको किस महीने में पढ़ाना है, कितने पीरियड्स लगेंगे उस चैप्टर को पढ़ाने में, तो ये चीज़ें पहले से फिक्स रहती हैं। तो ये मैंने पूरा पहले से ही लिख रखा है और इसको मैंने एक पेस्ट भी कर रखा है कि जो क्लास फर्स्ट में जो होता है बारह वीक का या तीन महीने का आपका क्या चलता है स्कूल रेडीनेस प्रोग्राम, जैसे नाम चेंज करके अब विद्या प्रवेश कर दिया गया है। पहले ये एक महीने का रहा करता था स्कूल रेडीनेस प्रोग्राम, लेकिन फिर इसको विद्या प्रवेश नाम दिया गया है जब से इसको बारह वीक का कर दिया गया है। बारह वीक का मतलब ट्वेल्व वीक का मतलब हुआ तीन महीने का। और इसके बाद जो हम पढ़ाना स्टार्ट साथ साथ में इसको भी सब्जेक्ट सिलेबस को भी लेकर के चलते हैं। तो ये पूरा स्प्लिट ऑफ सिलेबस है क्लास वन का कि कब कितने पीरियड पढ़ाने हैं। और ये साइकिल इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि आपको पता है क्लास वन और टू में आपके पीरियोडिक टेस्ट नहीं होते, हाफ ईयरली नहीं होता है, उनके सिर्फ सिर्फ आठ साइकिल टेस्ट होते हैं। तो one two three four five six seven eight, तो पूरे साल में सिर्फ आठ साइकिल टेस्ट होंगे, उनका ही रिकॉर्ड रखना होता है, उनमें ग्रेड्स हमें देने होते हैं। तो आगे देख सकते हैं, आगे ये मैंने फोर्थ का लगाया हुआ है स्प्लिट ऑफ सिलेबस की कौन सा चैप्टर बिल्डिंग ब्रिक्स, ये मैंने स्टार्ट कर दिया है वैसे क्लास में। अप्रैल में अप्रैल में पढ़ाना है, मई जून में क्या पढ़ाना है, जुलाई में क्या, अगस्त में क्या। तो ये टर्म वन का है। टर्म वन में पी टी वन और हाफ ईयरली दो एग्ज़ाम होते हैं, ये पूरा टर्म वन का सिलेबस रहता है। और टर्म टू क्या कहलाता है, जिसमें पीरियोडिक टेस्ट ये टू है और सेशन एंडिंग एग्ज़ाम होता है। तो ये जो सिलेबस है उसका रहता है। ये पहले से फिक्स चीज़ें रहती हैं जो हमें बताई जाती हैं। अब इसमें मैं लिखूंगा डिटेल जो है सिलेबस की थोड़ी कि हमें क्या क्या पढ़ाना है सिलेबस में, और भी जो चीज़ें हैं। ये प्रोजेक्ट वगैरह है कि नोट्स और any innovation project undertaken by the teacher, जो टीचर के द्वारा जो आ, क्या है प्रोजेक्ट दिए जाते हैं वो लिखा जाता है इसमें। बाकी इसमें a list of audio visual aids aid जो हैं प्रिपेयर्ड बाय टीचर्स, जो भी हम यूज़ करते हैं, टी एल एम इसे भी टी एल एम भी कह सकते हैं क्योंकि टी एल एम को ये ऑडियो विजुअल एड्स भी कहते हैं। तो टी एल एम की डिटेल यहाँ पर लिख देते हैं कि कब हमने कौन सा टी एल एम यूज़ किया है। आ, मैंने पहले ही बता दिया आपको, थोड़ा सा ब्लैंक दिख रही होगी ज़्यादातर चीज़ें क्योंकि ये मुझे न्यू मिली हुई है अभी डायरी, ये रहता है। Teachers observation notes on student, किसी स्टूडेंट को आप ऑब्जर्व करते हो, कुछ आप नया उसमें पाते हो, थोड़ा प्रॉब्लमेटिक चाइल्ड है या विशेष बहुत ज़्यादा फास्ट लर्नर है, थोड़ा सा डिटेल इसमें लिख सकते हो आप। तो ये चीज़ें रहती हैं। आगे देखते हैं संबंधित समिति ये जो रहती है सब्जेक्ट कमेटी मीटिंग, मैं बताऊं मंथ में एक बार होती है। जैसे मैं मैथ पढ़ा रहा हूं तो मैथ की सब्जेक्ट कमेटी की मीटिंग पूरे स्कूल की, उसमें tgt pgt प्राइमरी रहेंगे। और मैथ में स्पेशली प्रॉब्लम्स हम रखते हैं। मान लीजिए कोई प्रॉब्लम हमें क्लास में हो रही है, कोई बच्चा मैथ नहीं सीख पा रहा है, कोई ए, किसी एरिया में उसे प्रॉब्लम है, तो वो चीज़ हम मेंशन करते हैं वहाँ पर, वहाँ जो है सॉल्यूशन निकलता है और उसको हम इम्प्लीमेंट करते हैं। आगे यही चीज़ें हैं। Professional reading undertaken by the teacher, ये जो रिकॉर्ड रखना होता है हमें। आगे है पेरेंट्स टीचर मीटिंग। जब भी आपका पेरेंट टीचर मीटिंग जनरली तब होती है जब एग्ज़ाम्स कंप्लीट होते हैं, रिजल्ट मिलता है और पीटीएम होती है, और उसमें हमने क्या चर्चा की है कि कौन से, कई बार क्या होता है कि हम उन एरिया को ध्यान नहीं रख पाते हैं जो हमें पेरेंट्स द्वारा सुझाव मिल जाते हैं, सजेशंस, और उसी टाइम हम भी उन्हें सजेशन देते हैं कि कौन सा बच्चा वीक है और घर में उन्हें क्या क्या अभी ध्यान देने की ज़रूरत है जिससे बच्चा और अधिक ग्रो कर सकता है। तो ये जो डायरी की चीज़ें हो गई। और भी है आगे, ये तो पीटीएम का हो गया। Name of student requiring remedial help and steps taken to improve student performance. ये जो है रेमेडियल क्लासेस का है कि जिन बच्चों को रेमेडियल क्लासेस की ज़रूरत है और उनके नाम लिखने हैं, ठीक है, और क्या जो है टेकन, कौन सा स्टेप लिया गया रेमेडियल क्लास के लिए वो लिखना पड़ता है। तो ये हो गई। इसके बाद जो है मेधावी छात्र, ये जो है list of bright students record है, ब्राइट स्टूडेंट की लिस्ट हमें रखनी होती है ताकि ये पता चल जाए। कई बार क्या होता है उनका रिकॉर्ड हमें पहले से रहता है तो ये जानने में आसानी हो जाती है। कई बार कमज़ोर बच्चे उनके साथ हमने बैठा दिया है ना, कोई एक्स्ट्रा जो एक्टिविटी है हमें पहले से पता होगा ये बच्चे बहुत अच्छे से कर सकते हैं, उनको थोड़ा उन बच्चों के ग्रुप में रखते हैं जो थोड़े से कमज़ोर हैं, ताकि एक दूसरे से भी बच्चे सीख जाएँ। Monitoring sheet to be filled last working day of each month, हर एक महीने जो है ये रिकॉर्ड रखना पड़ता है। तो ये बहुत आसान होता है, एक बार जो है अभी मुश्किल लग रहा होता है, एक बार जब देखते हैं हम तो आसान हो जाता है। तो नंबर ऑफ़ स्टूडेंट है, नंबर ऑफ़ चैप्टर आप कितने पढ़ाए, बच्चे कितने हुए हैं चैप्टर्स, असाइनमेंट कितने चेक करे हैं आपने, लेसन प्लान जो है कंप्लीट कितने कर लिए इस महीने में, और यही सारी चीज़ें रहती हैं। ये एक, ये दो, ये एक सीट नहीं है दोनों मिलाकर, ये एक पेज है और इसी का नेक्स्ट जो है ये है, ये जो देख रहे होगे आप। आगे देख रहे होंगे सीएमपी की भी बैठक होती रहती है, मीटिंग होती रहती है। सीएमपी क्या होता है, उसको नया नाम जो निपुण, निपुण भारत रूम भी रख दिया गया है, जिसमें सारी एक्टिविटीज़ जितनी है उसका सेंटर आप कह सकते हैं कि हमारा प्राइमरी का सीएमपी रूम रहता है। तो ये चीज़ हो गई आपकी। तो उसमें मीटिंग में क्या चर्चा हमने करी वो लिखना पड़ता है, ठीक है। स्टाफ मीटिंग जो होती है वो भी मंथ में होती रहती है, एक आध बार, एक बार तो कम से कम होती है। उसमें क्या चीज़ें जो हैं चर्चा की गई वो लिखना होता है। आगे ये है स्टूडेंट का डिटेल रखनी पड़ती, स्टूडेंट प्रोफाइल, तो एक एक रखने से अच्छा है, मैंने एक्सेल में ही निकाल लिया था ये वाला प्रोफार्मा, ऑनलाइन ही मिल जाता है स्टूडेंट फ़ी रिकॉर्ड से, और वो मैंने चिपका दिया क्योंकि ज़रूरी रहता है हर टाइम आपके पास मोबाइल नहीं निकालोगे, जल्दी कभी पेरेंट्स को कॉल करना हुआ, किसी बच्चे को कोई दिक्कत हो स्कूल में, तो तुरंत आपने नाम देखा, उसका मोबाइल नंबर, और तुरंत आपने कॉल लगा दिया वहाँ पर। तो ये स्टूडेंट प्रोफाइल हो गई, ये चीज़ रहती है। ये है एकेडमिक रिकॉर्ड्स। तो यहाँ पर हर चीज़ भरनी नहीं होती, कई बार क्या है एकेडमिक रिकॉर्ड हमारे पास एक्सेल सीट में पहले से इधर पेस्ट कर देने पड़ते हैं। ये मार्क्स हैं उनके, है ना, कि वन और टू के लिए आपने क्या ग्रेड दिए हैं, ये वो है। जो वन टू में नहीं पढ़ाता है वो इसको फिल नहीं करता है, इन वाले जो रीडिंग, राइटिंग, स्पीकिंग, इन स्किल्स को वन टू के लिखा हुआ है, देखिए ऊपर for class one and two ये भी लिखा हुआ है। ग्रेड लिस्ट ये है आपकी, उसके लिए थर्ड क्लास से ऊपर के लिए कि कौन सी थर्ड फोर्थ फिफ्थ के लिए कि आपने जो है पी टी वन के लिए है, पी टी टू के लिए है, हाफ ईयरली के लिए, वो चीज़ यहाँ पर डायरेक्ट हम लिस्ट चिपकाते हैं क्योंकि लिस्ट वैसे भी हमें एक मिलती है, एक्सेल शीट में भर लेनी पड़ती है और उसको हम इसको पेस्ट कर देते हैं। तो इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं जो फिल नहीं करी जाती हैं, जो हमें सिर्फ पेस्ट करनी होती हैं। teachers diary हम हमेशा हाथ में लेके चलते हैं क्योंकि कहीं भी कुछ काम की चीज़ होती है हम उसमें नोट कर लेते हैं। तो एक आप कह सकते हैं कि एक बाइबल या गीता की तरह काम करती है एक टीचर्स के लिए।
आगे क्या है कि मॉनिटरिंग कम रिपोर्टिंग टूल ये है कि जो आपने कोई चैप्टर पढ़ाया है तो एक महीने में एक बार असेसमेंट कर लेना होता है कि जो बच्चे टीएलओ को, जो लर्निंग आउटकम्स को नहीं प्राप्त कर पाए हैं, उनके जो है नाम लिखना पड़ता है और क्या चीज़ें उनमें इम्प्रूव करनी है, हमारी स्ट्रेटजी क्या है, ये चीज़ हमें प्लान करनी होती है। देखने में बहुत बड़ा लग रहा होगा, लेकिन जब आप हैबिचुअल हो जाएंगे तो रियल यही तरीका है जो हम, हमें करना चाहिए। Not only KV में है, जबकि हर स्कूल में करना चाहिए, तभी बच्चे का जो है ओवरऑल डेवलपमेंट हो पाएगा। मॉनिटर ये ये चीज़ें हो गई, ये सेम ही चीज़ है जो हमें करनी है। इसलिए इतने सारे पेज हैं क्योंकि साल भर हमें दूसरी डायरी नहीं मिलती है, एक ही डायरी हमें पूरा काम चलाना पड़ता है। लेसन प्लान हमारे स्टार्ट यहाँ से हो गए। ये मैंने दो लेसन प्लान पहले से साइन करवा लेते हैं हम प्रिंसिपल सर के। पंद्रह दिन का एक लेसन प्लान होता है, ये नंबर है फ्रॉम वन टू ट्वेंटी, ये मैंने लिया हुआ है, जो कैसे हमें पढ़ाना है वो चीज़ हमने मेंशन कर रखी है। अच्छा, आप लोग भी पूछ रहे थे कि लेसन प्लान बना के ले जाना है क्या, तो उसका भी यही तरीका होना चाहिए कि ऊपर जो है ये नेम अपना लिख लेना और प्रारंभ करने की डेट तो एक ही डालना, क्योंकि एक ही दिन आप पढ़ा रहे हो एक ही पीरियड में। ये चीज़ें रहती हैं लेसन प्लान में कि जिस्ट ऑफ लेसन रहता है, पूरा सारांश, कौन सी इस फोकस्ड स्किल है कि हम क्या उनमें डेवलप करना चाहते हैं, तो ये हो गई कंपिटेंसीज। और टीचिंग लर्निंग आउटकम्स हैं, उस टॉपिक से हम क्या चाहते हैं, तो ये चीज़ें हो जाएंगी। और हमारी स्ट्रेटजी क्या है, कैसे हम सिखाएंगे, कि हम वर्कशीट से सिखाएंगे, टेबल से सिखाएंगे, है ना, हैंड्स ऑन एक्टिविटी से सिखाएंगे। और जो असेसमेंट करेंगे उसकी क्या स्ट्रेटजी होगी कि हाँ बच्चों ने क्या सीखा है वो हम इस तरह से पता करेंगे। आगे ये फोर्थ क्लास का मैंने बना रखा है, सेम चीज़ है कि पहले gist of lesson plan, focused skill, TLO, और टीएलओ के लिए जो है आपकी जो योजना रहनी चाहिए और आपका लास्ट में असेसमेंट, ये चीज़ें रहती हैं। तो ये लेसन प्लान के लिए बहुत सारे पेजेस होते हैं, क्योंकि आपको दो, दो तीन क्लास तो लेनी पड़ती है और साल भर आपको बनाने पड़ते हैं। तो ये पूरा लेसन प्लान है जो चलता है। हालांकि बीच में ऑनलाइन डायरी का कॉन्सेप्ट आया था, लेकिन ऑनलाइन डायरी में क्या हो रहा था, लोग बिना पढ़े कॉपी पेस्ट कर रहे थे और बहुत सारी चीज़ें इसमें छूट जा रही थी। इसीलिए ज़्यादा, वैसे अभी भी कई जगह चल रहा होगा ऑनलाइन डायरीज़ का ऑप्शन, लेकिन ये ज़्यादा बेहतर होता है कि आप डायरी को हाथ से लिखें। तो ये लेसन प्लान है, ये लेसन प्लान ही पूरा कंप्लीट है, ये आप देख सकते हैं। और ये कुल मिला के आज मैंने एक आपको पूरा बताया कि एक kendriya vidyalaya की teachers diary कैसी होती है। और आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो ज़रूर इसको लाइक करिए। कोशिश करते रहता हूँ कि जो छोटी सी छोटी चीज़ें हैं जो आपके लिए काम में आ सकती हैं, इवन केवी के टीचर बनने के बाद भी आपके काम में आएंगी, वो चीज़ें मैं आपको शेयर करूँ। So thank you so much for watching this video. Videos को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, एक मोटिवेशन मिलता है लगातार वीडियोस हमें लाने का। और मिलते हैं किसी नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।